उपन्यास का नाम बिल्ले सुर्ब बकरिहा लेखक सूरेकान त्रिपाठी निराला जी वाचनकर्ता अमित पांडे भाग एक बिल्ले सुर्ब नाम का शुद्ध रूप बड़े पते से मालूम हुआ बिल्ले शुर है पुर्वा डिवीजन में जहां का नाम है लोक मत बिल्ले सुर्ब शुर्ब की ओर है कारण पुर्वा में उक्त नाम के प्रतिष्ठित श्यो हैं अन्यत्र यह नाम न मिलेगा इसलिए बाशा तत्त्य की दृष्टि से गौरव पूर्ण है बकरिया जहां का शब्द है वहां बोकरिया कहते हैं वहां बकरी को बोकरी कहते हैं मैंने इसका हिंदुस्तानी रूप निकाला है हा का प्रयोग हनन के अर्थ में नहीं पालन के अर्थ में है बिल्ले सुर्जाति के ब्रहमण तरी के सुकुल हैं खेमे वाले के पुत्र खयाम की तरह किसी बकरी वाले के पुत्र बकरिया नहीं लेकिन तरी के सुकुल को संसार पार करने की तरी नहीं मिली तब बकरी पालने का कारोबार किया गाउं वाले उक्त पद्वी से अभियत करने लगे हिंदी भाषा सहित्य में रस का अकाल है पर हिंदी बोलने वालों में नहीं उनके जीवन में रस की गंगा जमुना बहती है बीसुई सदी सहित्य की धारा उनके पुराने जीवन में मिलती है उधारण के लिए अकेला बिल्ले सुर का घराना काफी है बिल्ले सुर चार भाई आधुनिक साहेत्य के चारों चरण पूरे कर देते हैं बिल्ले सुर के पिता का नाम था मुक्ता प्रसाद क्यों इतना शुद्ध नाम था मालूम नहीं उनके पिता पंडित नहीं थे मुक्ता प्रसाद के चार लड़के हुए मन्नी, ललई, बिल्ले सुर और दुलारे नाम उन्होंने स्वयम रखे पर ये शुद्ध नाम है उनके पुकारने के नाम गुड अनुसार और और है मन्नी पैदा होकर साल भर के हुए पिता ने बच्चे को गर्दन उठाए बैठा चपकता देखा तो गपुआ कहकर पुकारना शुरू किया आदर मैं गपु दूसरे लड़के ललाई की गोराई रोयों में निखराई थी आँखें भी कंज लोचन सभाव में बदले-बदले पिता ने नाम रखा भर्रा आदर मैं भूरू बिल्ले सुर के नाम मैं ही गुड था पिता बिलुआ आदर मैं बिल्लू कहने लगे दुलारे अपना इश्वर के यहां से खतना करा कराये थे पिता को नाम करण मैं आसानी हुई कटूआ कहकर पुकारने लगे पहले मुक्ता प्रसाद संसार बंधन से मुक्त हो गए। उनकी पतनी देखरे करती रही। पर वे भी पीस कर, चौका टहल कर, कंडे पात कर, ढोर छोड कर, रोटी पका कर, छोटे से बाग के आम महुए बीन कर, लड़कों को किसानी के काम में लगा कर ईश्वर के यहां चली गई। उनके नरहने पर चारों भाईयों की एक राय नहीं रही। विवाद काम में विग्न पैदा करता है। फलतह चार भाईयों की दो टोलियां हुई। मन्नी और बिल्ले सुर एक तरफ हुए, ललाई और दुलारे दूसरी तरफ जैसे सनातन धर्मी और आर्य समाजी। और शाक्त, वैदिक और वितंडावादी। फिर सब की अपनी डफली और अपना राग रहा। सनातन धर्मानुसार मन्नी दुखी हुए कि तरी के सुकुल होने के कारण कोई लड़का नहीं ब्याह रहा। पर विवाह आवश्यक है इस लोग के लिए भी और परलोग के भी। माता पिता उजर गए हैं, पानी तो उन्हें मिल जाता है पर माता जी को बढ़िया नहीं मिलती। बिना ग्रहनी के घर में भूत डेरा डालते हैं। अर्थात जूट ही अधिक यानी एक पैसे की हैसियत एक लाग की बताई जाती है। मन्नी के विवाह में ऐसा ही हुआ। लड़की ने मा का दूद छोड़ा ही था, मा बेबा थी। कहा गया दो तीन सो रुपए लेकर क्या करोगी जबकि लड़की को अभी दस साल पालना पोसना है वहीं चल कर रहो, घी दूद खाओ और रानी की तरह रहकर लड़की की परवरिश करो। बात मा के दिल में बैट गई, मन्नी तब तीस साल के थे, पर चूंकि नाटे कत के थे, इसलिए अठारा उन्नीस की उमर बतलाई गई, मूचों की वैसी बला न थी, बात खप गई। मन्नी के खेतों के पास एक जाड़ी है, कहते हैं वहां देवता जाड़ खंडेशोर रहते हैं, एक दिन शाम को मन्नी धूप दीप, अक्षच चंदन, फल, फूल, जल लेकर गए और उकणू बैटकर उनकी पूजा करते, न जाने क्या-क्या कहते रहे, फिर लोटकर प्रसा मैंगनी साफा बांधे एक बेवा और उसकी लड़की को लेकर घर लोटे, रास्ते में जमीदार का खलिहान लगा था, दिखा कर कहा, सब अपनी ही रब्वी है, सासु जी ने मुश्किल से आनंदा तिरेक को रोका, कुछ बढ़े, गाउं के बागात देख पड़े, मन्नी हाथ उठा कर बताया, वहां से वहां तक सब अपनी ही बागे हैं, सासु जी को संदेह न रहा कि मन्नी मालदार आदमी है, घर तूटा था, भाईयों से जुदा होकर एक खंडर में रह रहे थे, लेकिन बाग देवी प्रचंड थी, खंडर को भी खिला दिया, पहुँचने से पहले रास्ते में जमीदार की हवेली दिखा कर बोले, हमारा असली मकान यह है, लेकिन यहां भाई लोग हैं, आपको एकांत में ले चलते हैं, वहां आराम रहेगा, यहां आपकी इज़द न होगी, फिर उसी को हवेली बना लेंगे, सासु ने श्रधा पूर्वक कहा, हाँ भईया ठीक है, बहरे आदमियों में रहना अच्छा नहीं, मन्नी खंडर में ले गए, इस दिन पसेरी भर दूद ले आए, सासु जी लजजित होकर बोली, एं इतना दूद कौन पियेगा, मन्नी ने गंभीरता से उत्तर दिया, आउटने पर थोड़ा रह जाएगा, तीन आदमी है जादा नहीं, फिर अभी कुछ दूद चीनी शर्वत के तौर पर पियेंगे, सासु ने आराम की सांस ली, मन्नी भंग चानते थे, ठाकुर दूआरे में एक गोला पीसकर तयार किया और चुपचाप ले आए, दूद में शक्कर मिला कर गोला गोल दिया, भंग में बादाम की मात्रा काफी थी, सासु जी को अम्रित का स्वाद आया, एक सांस में पी गई, मन्नी ने थोड़ी सी अपनी भावी पत्नी को पिलाई, फिर खुद पी, सासु जी हाथ पेर धोकर बैठी, मन्नी पूड़ी निकालने लगे, जब तक नशा चड़े चड़े, तब तक काम कर लिया, पूड़ी तरकारी, दूद शक्कर, मिठाई, खटाई, बड़ी ततपरता से सासु जी को परोसा, सासु जी को मालूम दिया, मन्नी बड़ी तपस्या के फल मिले, खुब खाया, मन्नी ने पलंग बिचा दिया था, मा बेटी लेटी, मन्नी बोजन करके इश्वर स्मरण करने लगे, आधी रात को जोर से गला ज़ाड़ा, पर सासु जी बेखबर रही, फिर दर्वाजे पर हाथ दे दे मारा, पर उन्होंने करवट भी न ली, मन्नी समझ गए कि सुबह से पहले आँख न खोलेंगी, बस अपनी भावी पत्नी को गले लगाया, और भगवान बुद्ध की तरह घर त्याक कर चल दिये, पत्नी गले लगी सोती रही, सुबह होते ही मन्नी ने साथ कोस का फासला तै किया, जहां पहुँचे वहां रिष्टेदारी थी, लोग सद गए, सासु जी ने सवेरे हल्ला मचाया, बात खुली पर चिडिया ओड़ चुकी थी, वे रोपीट कर शाप देती हुई कि तू मर जा, तेरी चारपाई गंगा जी जाए, घर चली गई, मन्नी शुब दिन देखकर चुपचाप विवाह कर पत्नी को साथ लेकर परदेश चले गए, पत्नी की दस बारह साल सेवा की, अब धर्म की रक्षा करते हुए, उसे बीस साल की अकेली, उसकी मा की गोद में जैसे एक कन्या छोड़कर स्वर्ग सिधार गए हैं, मन्नी कटर सनातन धर्मी थे, ललई का दूसरा हाल है, पहले ये भी कलकत्ता बंबई की खाक छानते फिरे, अंत मैं रतलाम में आकर डेरा जमाया, यहां एक आदमी से दोस्ती हो गई, कहते हैं ये गुजराती ब्रहमण थे, ईश्वर की इच्छा कुछ दिनों में दोस्त ने सदा के लिए आँखें मूँ दी, लाचार दोस्त के घर का कुल भार ललई ने उठाया, दोस्त का एक परिवार था, पत्नी, दो बेटे, बड़े बेटे की स्त्री, इन सबसे ललई का वही रिष्टा हुआ, जो इनके दोस्त का था, इस परिवार में कुछ माल भी था, इसलिए ललई ने परदेश रहने से देश रहना आवश्यक समझा, चुँकि अपने धर्मकर्म में द्रिण थे, इसलिए लोक निंदा और यश कथा को एक सा समझते थे, अज तु इन सब को गाउं ले आए, एक साथ पत्नी, दो दो पुत्र और पुत्र वधु को देखकर लोग एक टक रह गए, इतना बड़ा चमतकार उन्होंने कभी नहीं जानते थे, जिस पर पड़ती है, उसका जल्द निस्तार नहीं होता, इसलिए निस्तार की आशा छोड़ कर ही आये थे गाउं वालोंने ललई का पान-पानी बंद किया, ललई ने सोचा एक खर्च बचा गाउं वाले भी समझे, इसने बेवकूफ बनाया, माल ले आया है, जिसका कुछ भी खर्च न कराया गया ललई निर्विकार चित्त से अपने रास्ते आते जाते रहे, मौके की इताक में थे, इसी समय आंदोलन चला, ललई देश के उधार में लगे बड़ा लड़का गुजरात में कहीं नौकर था, खर्चा भेजता रहा, गाउं वाले प्रभाव में आ गए, ललई की लाली के आगे उनका असहयोग न टिका अब मिलने की बातें कर रहे हैं, ललई राजनेतिक सुधारक सामाजिक आदमी हैं बिल्ले सुर का हाल आगे लिखा जाएगा, इनमें बिल और ईश्वर दोनों के भाव साथ साथ रहे दुलारे आरे समाजी थे, बस्ती दीन सुकुल पचास साल की उम्र में एक बेवा ले आये थे, लाने के साल ही भर में उनकी मृत्य हो गई दुलारे ने उस बेवा को समझाया, पती के रहते भी तीन साल या तीन महीने खबर न लेने पर पत्नी को दूसरा पती चुनने का अधिकार है फिर जब बस्ती दीन नहीं रहे, तब तीसरे पती के निर्वाचन की उन्हें पूरी सुतंत्रता है और दुलारे उनकी सब तरह सेवा करने को तयार है स्त्री को एक अवलंब चाहिए, वह राजी हो गई, लेकिन दुलारे भी साल भर के अंदर संसार छोड़कर पर लोक सिधार गए, पत्नी को हमल रह गया था, बच्चा हुआ अब वह नारत की तरह ललाई के दरुआजे बैठा खेला करता है, मा नहीं रही भाग दो मनी मार्ग दिखा गए थे, बिल्ले सुर पीछे पीछे चले, गाओं में सुना था, बंगाल का पैसा टिकता है, बंबई का नहीं, इसलिए बंगाल की तरफ देखा पास के गाओं के कुछ लोग बर्दवान के महराज के यहां थे, सिपाही, अर्दली, जमादार बिल्ले सुर ने सांस रोक कर निश्य किया, बर्दवान चलेंगे, लेकिन खर्च न था, पर प्रगति शील को कौन रोकता है? यद्यपी उस समय बोल्शे विजम का कुछ ही लोगों ने नाम सुना था, बिल्ले सुर को आज भी नहीं मालूम, फिर भी आइडिया अपने आप बिल्ले सुर के मस्तिश्क में आ गई वे उसी फटे हाल कानपुर गए, बिना टिकट कटाए कलकते वाली गाड़ी पर बैट गए, इलाहाबाद पहुँचते पहुँचते चेकर ने कान पकड़ कर गाड़ी से उतार दिया बिल्ले सुर हिंदुस्तान की जलवायू के अनुसार सव इनाय कानून भंग कर रहे थे, कुछ बोले नहीं, चुप चाप उतर आए, लेकिन सिधान्त नहीं छोड़ा, प्लेटफॉर्म पर चलते फिरते समझते बूशते रहे जब पूरब जाने वाली दूसरी गाड़ी आई, बैट गए, मुगल सराय तक फिर उतारे गए, लेकिन दो तीन दिन में चड़ते उतरते बर्दवान पहुँच गए पंडित सत्य दीन सुकुल महराज बर्दवान के यहां जमादार थे यद्यपी बंगालियों को सत्य दीन शब्द के उचारण में अडचन थी, वे सत्य दीन या सत्य दीन कहते थे, फिर भी सत्य दीन की उन्नति में वे कोई बाधा नहीं पहुँचा सके अपनी अपार मुर्खता के कारण सत्य दीन महराज के खजांची हो गए आधे आधे इसलिए कि ताली सत्य दीन के पास रहती थी, खाता एक दूसरे बाबु लिखते थे सत्य दीन इसे अपने एकांत विश्वासी होने का कारण समझते थे दूसरे हिंदुस्तानियों पर भी इस मरियादा का प्रभाव पड़ा बिल्ले सुर्ष समझ बूज कर इनकी शरण में गए सत्य दीन सस्त्रीक रहते थे, दो-तीन गाएं पाल रखी थी स्त्री, शिखर दशना थी, यानि सामने के दो दांत आवश्यक्ता से अधिक बड़े थे खोटों से कोशिश करने पर भी नबंद होते थे पैकू के सुकुल, कनोजिया पन में बिल्ले सुर से बहुत बड़े फल तह, बिल्ले सुर को यहां सब तरह अपनी रक्षा देख पड़ी बिल्ले सुर सत्ती दीन के यहां रहने लगे ऐसी हालत में गरीब की तहजीब जैसी दबे पाउं, पेट खलाए, रीड जुकाए, आँखें नीचे किये आते जाते रहे उठते जौबन में सत्ती दीन की स्त्री को एक सुहलाने वाला मिला दो-तीन दिन तक भोजन न खला एक दिन औरत वाले कोठे जी गया नकी सुरों मैं बोली मैं कहती हूँ बिल्ले सुर, तुम तो आही गए हो और अभी हो ही इस चरवाहे को विड़ा क्यों न कर दूँ हराम का पैसा खाता है कोई काम है गास खड़ी है दो-बोज काटला नी है नहीं, पैर की मदी मूटे है यहां वहां का जैसा धान का पैरा नहीं बड़ा-बड़ा कतर देना है और थोड़ी सी सानी कर देनी है और खूटा गाड़ कर बान दिया गाएं चरती रही शाम को बाबू की तरह टहलते हुए गए और ले आए दोदो लिया रात को मच्छड लगते हैं गीले पैर का धुआ दे दिया कहने मैं तो देर भी लगी कहकर सत्ती दीन की स्त्री ने कनपटी गुमाई और दोनों होट सटाने शुरू किये बिल्ले सुर चौकर ने ढोर चराने के लिए समंदर पार नहीं किया यह काम गाओं में भी था लेकिन परदेश है अपना कोई नहीं दूसरे के सहारे पार लगना है सोचा तब तक कर लें नौकरी न लगी तो घर का रास्ता ना पेंगे बिल्ले सुर को जवाब देते देर हुई सत्ती दीन की स्त्री ने कनपटी गुमाई कि बिल्ले सुर बोले काउन बड़ा काम है काम के लिए ही तो आया हूँ साथ सो कोस देश साथ सो कोस तो होगा बिल्ले सुर के निश्चे पर जम कर सत्ती दीन की स्त्री ने कहा ज्यादा होगा कानपुर से बर्दोवान की दूरी सोच कर बोली जमादार आएंगे तो पूछूंगी उनकी किताब में सब लिखा है बिल्ले सुर खामोश रहे मन मैं खिस्मत को भला बुरा कहते रहे शाम को जमादार आए भोजन तयार था स्त्री ने पैर धुला दिये जमादार पाटे पर बैठे स्त्री दिन को मखिया उड़ाती है रात को सामने बैठी रहती है जमादार भोजन करने लगे स्त्री ने कहा जमादार, बिल्ले सुर कहते हैं अपना देश यहां से 700 कोस है मैं कहती हूँ और होगा तुम्हारी किताब में सब कुछ लिखा है सत्ती दीन को एक डाइरी मिली थी डाइरी भी वही बाबू लिखता था लिखने के विशय के अलावा और क्या-क्या उसमें लिखा है सत्ती दीन उस बाबू से कभी-कभी पढ़ा कर समझते थे सत्ती दीन ने सोचा महराज ने उंचा पत्तो दिया ही है संसार को भी उनकी मुठी में बेर की तरह डाल दिया है कई रोज वह किताब घर ले आये थे और वहाँ जो कुछ सुना था जितना याद था जबानी स्त्री को सुनाया था बाएं हाथ से मूचों पर ताओ देते हुए मुह का नेवाला निगल कर सत्ती दीन ने कहा साथ सो कोस इलाहाबाद तक पूरा हो जाता है उनकी स्त्री चमकती आँखों से बिल्ले सुर को देखने लगी बिल्ले सुर हार मान कर बोले जब किताब में लिखा है तो यही ठीक होगा पती को प्रसन देखकर पत्नी ने अरजी पेश की जिस तरह पहले बड़े आदमियों का मिजास पर खाजाता था फिर बात कही जाती थी बिल्ले सुर गर्जमंद की बावली निगास से देखती रहे सत्ती दीन ने उसमें एक सुधार की जगह निकाली कहा बिल्ले सुर अपने आदमी है इसमें शक नहीं लेकिन इसमें भी शक नहीं कि उस छोकडे से ज़्यादा खाएंगे हम तनखा न देंगे दोनों वक्त खा लें तनखा की जगह हम तहसील के जमादार से कह देंगे वे इन्हें गुमाश्तों के नाम तहसील की चिठियां देते रहें ये चार-पांच घंटे में लगा आएंगे इन्हें चार-पांच रुपए महीने मिल जाया करेंगे हमारा काम भी करते रहेंगे सत्ती दीन की स्त्री ने किये उपकार की निगाह से बिल्ले सुर को देखा बिल्ले सुर खराक और चार-पांच का महीना सोच कर अपने धनत्यों को दबा रहे थे इतने से आगे बहुत कुछ करेंगे सोचते हुए उन्होंने सत्ती दीन की स्त्री से हामी की आँख मिलाई जमादार गंभीर भाव से उठकर हाथ मूँ धोने लगे उपन्यास का नाम बिल्ले सुर्बकरिहा उपन्यास कार सूर्यकान त्रिपाठी निराला जी वाचन करता अमित पांडे